हेलो, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि आज जो मैं बताने वाला हूँ आप सभी को वो बताने वाला हूँ option chain के बारे में। तो option chain होता क्या है? सबसे पहले option chain का मतलब ही होता है कि ऑप्शन के द्वारा बनाया गया चेन। तो मार्केट में दो तरीके के लोग होते हैं, आपको ये भी मालूम है। पहला, पहला होता है भैया बायर, ठीक है, बायर होता है, और सेकेंडली होता है सेलर। मार्केट में दो तरीके के लोग हैं, बायर एंड सेलर। तो मार्केट में बाइंग भी होता है, सेलिंग भी होता है। तो आपको मैं बताता हूँ ये जो option chain में जो डाटा है, जो सबसे ज्यादा कहाँ पे पुट राइटर है, कॉल राइटर है, ये करता कौन है? ये सेलर करता है। इसे हम किस तरीके से समझेंगे कि मानो, मानो एक, ए कोई बंदा है, ए बंदा है, दोनों सेलिंग की बताता हूँ, और बी भी कोई एक, दोनों तरफ एक बंदे बैठे हुए हैं, ठीक है। ये क्या कर रहा है, ये इस, इसके दिमाग में चल रहा है कि मार्केट को मैं क्या करूंगा, नीचे की तरफ भेजना है। यहाँ पे सी का मतलब होता है ये सी शॉर्ट कर रहा है, सी सेल कर रहा है, सी सेल का मतलब है मार्केट को नीचे की तरफ लेके जाने वाला। और बी, बी कोई बंदा है, वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, पीई को, पी को सेल कर रहा है। पी सेल करने का मतलब है कि ये मार्केट को ऊपर कहीं ना कहीं ऊपर ले जाने का इसके दिमाग में। एक पर्टिकुलर जगह पे हर इंसान का अलग-अलग व्यू होता है। मेरा विचार है कि मार्केट यहां से ऊपर जाएगा, लेकिन आपका विचार हो सकता है कि यहां से मार्केट भैया नीचे जा सकता है। तो मार्केट में दो लोग होते हैं और दोनों का विचार अलग-अलग होता है कि मार्केट यहां से ऊपर जाएगा और यहां से नीचे जाएगा। तो ये, ये, ये सारी चीजें क्यों बता रहा हूं कि सेलिंग में क्या कर रहे हैं लोग, लोग क्या कर रहे हैं, सी सेल कर रहे हैं और कोई पीई सेल कर रहा है। तो यही कहीं ना कहीं एक डाटा बन जाता है। मान लेते हैं मार्केट का अभी जो लेवल है वो 41,300 पर है, मार्केट 41,300 पर है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं, बैंक निफ्टी में जो राउंड फिगर नंबर है वहां पर सबसे ज्यादा कॉल राइटर और पुट राइटर बैठते हैं। राउंड फिगर नंबर यहां पर कैसे होता है, यहां पे राउंड फिगर नंबर है गाइस कि 41,000 एक राउंड फिगर नंबर है। इस तरीके का राउंड फिगर नंबर 41,100, 200, 300 यहां पर भी बैठते हैं, लेकिन कम लोग बैठते हैं। 41,000 पर बैठे हुए हैं अच्छे लोग। फिर बैठे हुए हैं 39,500, मतलब ये 500 और 1000 के आंकड़े पे यहां पर लोग बैठे हुए हैं। कैसे कि वो लोग विचार बना रखे हैं कि भाई एक ये राउंड फिगर नंबर है, यहां से ये मार्केट को मैं नीचे नहीं जाने दूंगा या मार्केट को मैं 41,000 से ऊपर नहीं जाने दूंगा। दो तरीके का माइंडसेट के लोग यहां पर बैठे हुए हैं। तो करते क्या है कि सपोज करो कि अभी जैसे बताया था आपको 41,300 पे अभी मार्केट है, तो उन्होंने क्या किया, ऑप्शन सेलर क्या कर रहे हैं कि 41,500 का उन्होंने क्या कर दिया, कॉल को बेच दिया। 41,500 को कॉल को बेच दिया, मतलब ये चाहते हैं कि मार्केट 41,500 के ऊपर ना जाए और इसके नीचे रहे, ठीक है, मार्केट को नीचे भेजने की कोशिश करते रहते हैं, ये कॉल राइटर होते हैं। सेकंड क्या होता है कि 41,000 पे 41,000 पर ही पीई राइटर बैठे हुए हैं जो पुट शॉर्ट कर रखे हैं, पुट को बेच रखे हैं। इनके दिमाग में है कि मैं फोर्टी वन थ्री थ्री हंड्रेड से मार्केट को मैं नीचे नहीं बल्कि मैं ऊपर ले जाने के विचार में हूँ। अब यहाँ पर दोनों के अंदर फाइट चलता रहता है आपस में, या ऊपर नीचे दोनों क्या करते हैं, ऊपर नीचे दोनों को सेल करके छोड़ देते हैं। मार्केट किधर भी निकलता है, कोई एक तरफ निकलता है। मान लो कि 300 है तो पास में कौन सा है 41,500। जब 41,500 के आसपास ये क्रॉस करेगा तो ये पुट राइटर जीत गया, पुट राइटिंग बहुत ज्यादा हो, हो गई होगी, इसके लिए 41,500 को ये रुक नहीं पाया यहाँ पर और इसको क्रॉस कर दिया। कब कब क्रॉस करेगा कि मान लो 41,500 ये है और यहाँ पर forty one, forty, forty one thousand है, कौन जीतेगा? जब इसका कहीं ना कहीं ज्यादा, मान लो इसका मानते हैं हम लोग एक, एक 100 का आंकड़ा लेते हैं, मान लीजिए 100 नंबर है, 100 नंबर में 70 नंबर ये ले गया और 30 नंबर ये ले गया, तो कहीं ना कहीं विजेता कौन हो गया? लोग खुश किधर होंगे? लोग हो जाएंगे 41,000 की तरफ। तो 41,000 क्या है? पुट राइटर है, और 41,500 कौन सा है? कॉल राइटर है। तो हार कौन गया? कॉल राइटर हार गया। कॉल राइटर हार गया मतलब पुट राइटर जीत गया, मार्केट को ऊपर लेके चला गया। तो यहाँ पे समझने वाली बात क्या हुआ, मार्केट में जिधर भी सबसे ज्यादा पुट राइटिंग किया गया है, सॉरी मतलब राइटिंग किया गया है, पुट राइटिंग हो चाहे कॉल राइटिंग हो, तो इस आंकड़े से आप पता कर पाओगे कि मार्केट कहाँ जा रहा है। तो ये आंकड़ा ही हमें option chain में पता चलता है कि option chain में हमें दिख जाएगा कि अच्छा ये एक लेवल है और इस लेवल के बाद इस लेवल पे ज्यादा पुट राइटिंग हो रही है। हर 5 मिनट 10 मिनट में आप चेक कर सकते हो कि हाँ भैया पुट राइटिंग बढ़ रही है, कॉल राइटिंग कम हो रहा है, या कॉल राइटिंग बढ़ रही है, पुट राइटिंग कम हो रहा है। तो इन दोनों चीजों से आप लोग एनालिसिस कर सकते हो कि मार्केट में मार्केट का व्यू किधर है और मार्केट कहाँ जा सकता है। ये हम लोग ऑप्शन बायर जो है हमें उसमें कॉन्फिडेंस ज्यादा आएगा। अच्छा, आप लोग यदि, यदि आप लोग प्राइस एक्शन को फॉलो करते हो very good, but price action के साथ यदि आपको option chain में आपको पता चल जाए डाटा क्या कर रहा है, बड़े लोग क्या कर रहे हैं, तो आपको कॉन्फिडेंस उतना ही ज्यादा बिल्ड होता चला जाएगा। अब हम लोग डिस्कस करते हैं, हम लोग, हम लोग चार्ट देखते हैं। तो option chain के चार्ट पे देखने वाले हैं कि किस तरीके से यहाँ पे हमें समझ में आता है कि, कि कहाँ पर सबसे ज्यादा राइटर बैठे हुए हैं। अभी मार्केट 4600 के आसपास है, 4600 के आसपास जो राउंड, राउंड फिगर नंबर है वो 4500 के आसपास है, जहां से अभी मार्केट ऊपर आया है। तो यहाँ का जो पुट राइटर है 22 लाख है और 4500 का जो कॉल राइटर है वो 16 लाख है। मतलब अभी भी पुट राइटर ज्यादा है, मतलब मार्केट ऊपर की तरफ है, मार्केट में बुलिश है। अभी आप 2-3 दिनों से देख रहे हो मार्केट किस तरीके से रुक रुक के मार्केट ऊपर की तरफ ही आ रहा है, कंटिन्यू मार्केट ऊपर की तरफ ही आ रहा है, तो मार्केट में बुलिशनेस अभी है। और फोर्टी, 4500 पे आपको पुट राइटर ज्यादा है, मतलब यहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और कॉन्फिडेंस कब बढ़ेगा, जब मान लीजिए कि आपने सी कोई होल्ड कर रखा है और आपका कुछ प्रॉफिट चल रहा है और आप, आप चेक कर रहे हो कि ऑप्शन में चल क्या रहा है, तो ऑप्शन में आपको दिखेगा कि पुट राइटर कहीं ना कहीं बढ़ता जा रहा है और कॉल राइटर कम होते चले जा रहे हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस धीरे-धीरे बढ़ता चला जाएगा एंड आप सीई पोजीशन को होल्ड करते हुए चले जाओगे, रुकते चले जाओगे। तो इसमें क्या होगा, प्रॉफिट होने का चांस आपका बढ़ते चला जाएगा। इस तरीके से राउंड फिगर नंबर वापस चेक करो, फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड पे 19 लाख पुट राइटर बैठे हुए हैं और 40,000 का कॉल राइटर कुछ भी नहीं है बिल्कुल।
उसके बराबर में तो बहुत कम है। फिर इसी तरीके से आपको चेक करना है एंड आपका कॉन्फिडेंस यहाँ पर बढ़ता चला जाएगा। इस तरीके से आप option chain देखोगे कहाँ पर सबसे ज़्यादा पुट राइटर हैं, कॉल राइटर हैं, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और कॉन्फिडेंस बढ़ना ही एक ट्रेडर के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यकता होता है, क्योंकि अगर आपका कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप लोग ट्रेड में असफल रहोगे। देखो आपके पास कोई स्ट्रैटेजी है, उसका एग्जीक्यूट तो आप लोगों ने कर दिया, एग्जीक्यूट करने के बाद अगर आप लोगों ने जो टारगेट लोगे ना, वो सिर्फ कॉन्फिडेंस से आएगा आपका, विदाउट कॉन्फिडेंस से आपका टारगेट नहीं आएगा। हो सकता है कि आपने यहाँ लिया, यहाँ पर आपका 200 या 2000 रुपए की प्रॉफिट चल रहा हो, तो आप लोग ये 50,000 का प्रॉफिट कैप्चर नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर वो अभी कॉन्फिडेंस नहीं है। तो कॉन्फिडेंस किस लिए आएगा? जब आप ये सारी चीज़ें देखते रहोगे, कंपोनेंट्स देखते रहोगे, मार्केट का क्या चल रहा है, मतलब बैंक निफ्टी का कंपोनेंट्स क्या कर रहे हैं, निफ्टी का कंपोनेंट्स क्या कर रहे हैं, तो उस तरीके से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाएगा। इस वीडियो में मैं तो option chain के बारे में बताया हूँ, तो option chain के बारे में पढ़ लिए होंगे, समझ में आएगा, आ गया होगा आपको। Thank you so much.